Unacademy. Let's crack it.
साथियों, कैसे हैं आप सभी? आप सबका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने परिवार Studykar पर। आज हम लाए हैं आप सभी के लिए ज्योग्राफी का बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक महाद्वीप। और महाद्वीप में भी आज हम लाए हैं आप सभी के लिए विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका महाद्वीप से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बनते थे, आज हम वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लाए हैं। चलिए तो हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए बताने से पहले जिसने भी वीडियो को शेयर नहीं किया है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें। फर्स्ट वीडियो आप सभी के लिए हम एशिया महाद्वीप की लाए थे, आज हमारी सेकंड वीडियो अफ्रीका महाद्वीप की है। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, विश्व के किस महाद्वीप में आदिम जनजाति की सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है? आपके ऑप्शन है यूरोप, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया या एशिया। इसका सही आंसर है अफ्रीका। अफ्रीका में बुशमैन पिग्मी बट्टू में मिलने वाली प्रमुख आदिम जनजातियां हैं। तो फ्रेंड्स आप ये याद रखें कि अफ्रीका महाद्वीप में आदिम जनजातियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, अफ्रीका महाद्वीप में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? आपके ऑप्शन है इथोपिया, दक्षिण अफ्रीका, नाइजीरिया या मिस्र। इसका सही आंसर है नाइजीरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, बेल्ट किस प्रकार की घास भूमि की अंतर्गत शामिल की जाती है? आपके ऑप्शन है शीतोष्ण कटिबंधीय, टुंड्रा, आयनवर्ती या इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही आंसर है शीतोष्ण कटिबंधीय। अफ्रीका के उष्ण घास के मैदान सवाना और शीतोष्ण घास के मैदान को बेल्ट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, अफ्रीका की सबसे बड़ी झील कौन सी है? आपके ऑप्शन है विक्टोरिया झील, बेकाल झील, कैस्पियन सागर या सुपीरियर झील। इसका सही आंसर है विक्टोरिया झील। अफ्रीका की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया से होकर विषुवत रेखा गुजरती है और इससे विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी निकलती है, जो सहारा रेगिस्तान से होते हुए भूमध्य सागर में जाकर गिरती है। तो फ्रेंड्स आपको इस डिटेल से दो क्वेश्चन के आंसर मिल रहे हैं कि विक्टोरिया झील से विषुवत रेखा गुजरती है और विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी विक्टोरिया झील से ही निकलती है। चलिए तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, अफ्रीका का ट्रांसवाल क्षेत्र किस जानवर के लिए विश्वविख्यात है? आपके ऑप्शन है जेब्रा और जिराफ, या हाथी और शेर, या हाथी और जेब्रा, या हाथी और जिराफ। इसका सही आंसर है जेब्रा और जिराफ। अफ्रीका का ट्रांसवाल क्षेत्र जेब्रा और जिराफ जानवरों के लिए विश्वविख्यात है। चलिए तो अपने नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा। कौन सी सिटी को डायमंड सिटी के नाम से जाना जाता है? फ्रेंड्स, ये आपको चार सिटी दी गई हैं, वो सारी अफ्रीका महाद्वीप की सिटी हैं। आपको इनमें बताना है कि इन सिटी में से डायमंड सिटी को किस डायमंड सिटी किसे कहा जाता है। आपके ऑप्शन है जोहान्सबर्ग, किम्बरले, कांगो या केपटाउन। इसका सही आंसर है किम्बरले। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा। अफ्रीका का सबसे लंबा राष्ट्रीय रेलमार्ग कौन सा है? आपके ऑप्शन है कैप काहिरा रेलमार्ग, गोरखपुर रेलमार्ग, ग्रीन रेंच रेलमार्ग या इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही आंसर है कैप काहिरा रेलमार्ग। अफ्रीका का सबसे लंबा रेलमार्ग काहिरा रेल मार्ग दक्षिण अफ्रीका के केप टाउन मिस्र के काहिरा नगर तक जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा। अफ्रीका की मिस्र में कौन सी नहर है? आपके ऑप्शन है विक्टोरिया, बेकाल झील, डल झील या सुएज नहर। इसका सही आंसर है सुएज नहर। मिस्र में सुएज नहर है जो लाल सागर को भूमध्य सागर से मिलाती है। इस नहर का निर्माण 869 ईस्वी में किया गया था, जिसके कारण यूरोप से भारत आने में 7000 किलोमीटर दूरी की बचत होती है। इसकी लंबाई 168 किलोमीटर है। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ से चार से पाँच आंसर्स मिलते हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप डिटेल्स को भी बड़े ध्यान से सुनते जाएं। चलिए तो अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा। दक्षिण अफ्रीका विश्व के कितने परसेंट क्रोमियम का उत्पादन करता है? फ्रेंड्स, आप इस पिक्चर को भी देख लें कि जिससे आपको पता चल जाए कि क्रोमियम कैसा पदार्थ होता है। आपकी ऑप्शन है sixty percent, seventy percent, eighty percent या नाइन्टी परसेंट। इसका सही आंसर है नाइन्टी परसेंट। अफ्रीका विश्व के नब्बे परसेंट क्रोमियम का उत्पादन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा। अफ्रीका में सर्वाधिक चाय उत्पादित करने वाला देश कौन सा है? आपके ऑप्शन है मिस्र, बलून फाउंटेन, कीनिया या ट्यूनीसिया।
इसका सही आंसर है कीनिया। अफ्रीका में सर्वाधिक चाय उत्पादित करने वाला देश कीनिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, नील नदी पर कौन सा बांध बनाया गया है? आपके ऑप्शन है आसवन बांध, कोहिना बांध, करीबा बांध या भाखरा नांगल बांध। इसका सही आंसर है आसवन बांध। नील नदी का उद्गम स्थल विक्टोरिया झील से है और नील नदी पर आसवन बांध बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के लिए, अफ्रीका का प्रमुख खजूर उत्पादक देश कौन सा है? फ्रेंड्स, आपको इस पिक्चर में खजूर की पिक दिखाई दे रही है कि खजूर किस प्रकार से उनका उत्पादन किया जाता है। आपके ऑप्शन है मिस्र, जिम्बाब्वे, केनिया या कीनिया। इसका सही आंसर है मिस्र। अफ्रीका का प्रमुख खजूर उत्पादक देश में श्रमिकों के किसान कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, अफ्रीका के किस शहर को स्वर्ण नगर भी कहते हैं? आपके ऑप्शन है मोजाम्बिक, जोहान्सबर्ग, केप टाउन या मेसोपोटामिया। इसका सही आंसर है जोहान्सबर्ग। अफ्रीका के जोहान्सबर्ग शहर को स्वर्ण नगर भी कहते हैं। फ्रेंड्स, अफ्रीका महाद्वीप से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते थे आज हम आप सभी के लिए इस वीडियो में लाए हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़ यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक कमेंट करें और साइड में जो बेल आइकन बटन है उसे भी ज़रूर प्रेस करें। चलिए तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, अफ्रीका के सुदूर उत्तर में कौन सा मरुस्थल पाया जाता है? आपके ऑप्शन है सवाना मरुस्थल, थार मरुस्थल, सहारा मरुस्थल या कालाहारी मरुस्थल। इसका सही आंसर है सहारा मरुस्थल। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि भारत में सबसे बड़ा मरुस्थल थार मरुस्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा। इसके पहले आपको इसकी डिटेल भी बता दें कि विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा मरुस्थल है जो कि अफ्रीका में स्थित है। उत्तरी अफ्रीका में विश्व का सबसे विशाल मरुस्थल सहारा मरुस्थल स्थित है, जिसकी जो 84 लाख वर्ग किलोमीटर में स्थित है। इस मरुस्थल में स्थित प्रमुख झीलें दक्षिण अफ्रीका में कालाहारी मरुस्थल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, अफ्रीका की सबसे विशाल हीरा की खोज किसने की थी? आपके ऑप्शन है sir Thomas Puleangu, sir Thomas Cullinan, sir Thomas Roe या सर थॉमस।
इसका सही आंसर है सर थॉमस कुलिनान। विश्व का सबसे विशाल हीरा 3106 कैजीरेट को दक्षिण अफ्रीका की प्रीमियर खान से जनवरी 1905 ईस्वी को सर थॉमस कुलिनान ने खोजा था, इसलिए इसका नाम कुलिनान हीरा रखा गया है। तो फ्रेंड्स, आप इससे ये भी याद रखें कि यह कितने कैजी रेट का है और इसकी इस, इसकी खोज कितने सन में की गई थी। चलिए तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, धात्विक खनिजों की दृष्टि से अग्रणी पठार कटांगा का पठार किस देश में स्थित है? आपके ऑप्शन है मिस्र, दक्षिणी सूडान, कांगो या इथोपिया। इसका सही आंसर है कांगो। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, अफ्रीका महाद्वीप में नाइजर नदी को क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शन है तेल की नदी, पॉम तेल की नदी, पेट्रोल की नदी या डीजल की नदी। तो फ्रेंड्स, आप इस पिक्चर में देख रहे होंगे कि आपको इस नदी में सिर्फ पानी के अलावा कुछ और भी दिखाई दे रहा है। तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर बता देते हैं। इसका आंसर है पॉम तेल की नदी। तो अब आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि इस नदी में पॉम तेल भी मिला हुआ है। इस महाद्वीप में नाइजर नदी को पॉम तेल की नदी कहा जाता है। चलिए तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, कर्क रेखा को राजस्थान में दो बार काटने वाली नदी माही नदी है, जबकि मकर रेखा को दो बार काटने वाली अफ्रीकन नदी कौन सी है? आपके ऑप्शन है नील नदी, कांगो नदी, अमेजन नदी या लिम्पोपो नदी। इसका सही आंसर है लिम्पोपो नदी। मकर रेखा लिम्पोपो नदी से दो बार गुजरती है। फ्रेंड्स, आपको इस पिक्चर में क्लियर भी दिखाई दे रहा होगा कि अफ्रीका से से कर्क रेखा गुजर रही है। चलिए तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, झील जो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा पर स्थित है। आपके ऑप्शन है डल झील, विक्टोरिया झील, नासिर झील या वुलर झील। तो इसका सही आंसर है विक्टोरिया झील। विक्टोरिया झील जीरो डिग्री अक्षांश रेखा पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, सुप्रसिद्ध कालाहारी मरुस्थल का विस्तार अफ्रीका के किस देश में है? आपके ऑप्शन है दक्षिण अफ्रीका, बोत्सवाना, नामीबिया या इन सभी में। इसका सही आंसर है बोत्सवाना। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, अफ्रीका के उत्तर पूर्व के त्रिभुजाकार हिस्से को क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शन है part of Africa, map of Africa, horn of Africa या हाइट ऑफ अफ्रीका।
इसका सही आंसर है हॉर्न ऑफ AFRICA. AFRICA के उत्तर पूर्व के त्रिभुजाकार हॉर्न ऑफ AFRICA को कहा जाता है। फ्रेंड्स, AFRICA महाद्वीप से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो आपसे हम डिस्कस कर रहे हैं और आप वीडियो के लास्ट तक बने रहे, क्योंकि अभी भी कम से कम 11 क्वेश्चन आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट इस वीडियो में बचे हुए हैं। चलिए तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, भारत के बीचों बीच से कर्क रेखा भारत के 8 राज्यों से गुजरती है, जबकि AFRICA के बीचों बीच से कौन सी AFRICA से कितने देशों से गुजरती है? आपके ऑप्शन है कर्क रेखा 7 देशों से, मकर रेखा 7 देशों से, विषुवत रेखा 7 देशों से या विषुवत रेखा 8 देशों से। इसका सही आंसर है विषुवत रेखा 8 देशों से। विषुवत रेखा AFRICA के 8 देशों से गुजरती है। तो फ्रेंड्स, आप इसको लिंक करके भी याद कर सकते हैं कि भारत में कर्क रेखा 8 राज्यों से गुजरती है और विषुवत रेखा AFRICA के 8 देशों से गुजरती है। चलिए तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, किस महाद्वीप में कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा तीनों रेखाएं गुजरती हैं? आपके ऑप्शन है एशिया, AFRICA, यूरोप या दक्षिण अमेरिका। इसका सही आंसर है AFRICA. तो फ्रेंड्स, आप ये याद रखें, इसे एक AFRICA महाद्वीप है जहां पर कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा तीनों गुजरती हैं। चलिए तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, कांगो देश को किस चीज के देश के नाम से भी जाना जाता है? आपके ऑप्शन है वनों का देश, तेल का देश, फूलों का देश या फलों का देश। इसका सही आंसर है वनों का देश। कांगो देश को वनों का देश भी कहा जाता है। विश्व में जल विद्युत शक्ति की संभावना क्षमता सबसे अधिक इसी देश में है। फ्रेंड्स, यदि क्वेश्चन आपसे ऐसा पूछ लिया गया कि वनों का देश सबसे ज्यादा वन किस देश में पाए जाते हैं, तो इसका सही आंसर होगा कांगो देश। चलिए तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आप सभी के लिए ये रहा, गोल्ड कोस्ट के नाम से जाने वाला देश कौन सा है? आपके ऑप्शन है जिबूती, इथोपिया, सोमालिया या घाना। इसका सही आंसर है घाना। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, पूर्वी ढलान को पर के बाकी कृषि किन जनजाति के द्वारा की जाती है?
आपके ऑप्शन है आदिम जनजाति, छग्गा जनजाति, नमन जनजाति या जुबा जनजाति। इसका सही आंसर है छग्गा जनजाति। किलिमंजारो की पूर्वी ढलानों पर प्रवाह की कृषि छग्गा जनजाति द्वारा की जाती है। तो फ्रेंड्स, आप याद जरूर रखें कि जरूर अफ्रीका महाद्वीप में आदिम जनजाति सबसे प्रमुख है, लेकिन किलिमंजारो के पूर्वी ढलानों पर छग्गा जनजाति पाई जाती है। चलिए तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है? आपके ऑप्शन है अफ्रीका महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप या दक्षिण अमेरिका महाद्वीप। इसका सही आंसर है अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका को अंध महाद्वीप भी कहते हैं क्योंकि यह आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक, सांस्कृतिक और शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी पिछड़ा हुआ है। तो फ्रेंड्स, आप याद जरूर रखते हैं कि अंध महाद्वीप किस कारण से अफ्रीका महाद्वीप को कहा जाता है। चलिए तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, अफ्रीका में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? आपके ऑप्शन है नाइजीरिया, मिस्र, कोलंबिया या काहिरा। इसका सही आंसर है नाइजीरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, मिस्र को किस महाद्वीप का जंक्शन कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अमेरिका, एशिया और यूरोप, ऑस्ट्रेलिया और एशिया या दक्षिण अमेरिका और अफ्रीका। इसका सही आंसर है एशिया और यूरोप। मिस्र को एशिया और यूरोप महाद्वीप का जंक्शन कहा जाता है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? आपके ऑप्शन है मेडागास्कर, जीनिया, मिस्र या कीनिया। इसका सही आंसर है मेडागास्कर। अफ्रीका का सबसे बड़ा सबसे बड़ा और विश्व का चौथा सबसे बड़ा द्वीप, इसका क्षेत्रफल एट था eight lakh eighty seven thousand forty one वर्ग किलोमीटर है। तो फ्रेंड्स, यदि एग्जाम्स में ऐसा क्वेश्चन आ गया कि विश्व का चौथा सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, तो इसका सही आंसर होगा मेडागास्कर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, किस महाद्वीप में मानव से संबंधित जीवाश्म सबसे अधिक मिले हैं? आपके ऑप्शन है यूरोप, अफ्रीका, अमेरिका या एशिया। इसका सही आंसर है अफ्रीका। ये था ये, ये थी हमारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट 32 एमसीक्यूज अफ्रीका महाद्वीप से। यदि फ्रेंड्स आपको हमारा अफ्रीका महाद्वीप का ये वीडियो पसंद आया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सभी को, अपने दोस्तों को, अपने सभी को ये वीडियो फैला दीजिए। चलिए तो हम आपको एक बेहद इंपॉर्टेंट बात बता दें कि Studykar is the partner of Unacademy. Unacademy आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर फ्री लाइव क्लास के साथ डेमो क्लास भी मिलेंगी, आपको यहाँ पर फ्री लाइव टेस्ट भी मिलेंगे, यहाँ पर आपको डेमो क्लास बहुत ही अच्छे फीचर्स मिलेंगे, आपको यहाँ पर लाइव टेस्ट भी मिलेंगे, यहाँ पर आपको फ्री लाइव क्लास के साथ प्लस क्लास मिलेंगी। आपको बता दें कि फ्री क्लास से आपको थोड़ा एक्स्ट्रा जानकारी प्लस क्लासेस में दी जाएंगी और आप जिस भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं Unacademy आपको सारे एग्जाम्स की प्रिपरेशन करवाता है। तो फ्रेंड्स यदि आप इसको ज्वाइन करते हैं तो आपकी जो भी एडमिशन फीस होगी, यदि आप उसमें टेन परसेंट का डिस्काउंट चाहते हैं तो आप राजा नंबर वन कोड का यूज़ करके टेन परसेंट का डिस्काउंट पाकर Unacademy ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी वीडियो एशिया, एशिया महाद्वीप की वीडियो। इससे पहले हम ला चुके हैं, आज हम आप सभी के लिए अफ्रीका महाद्वीप की वीडियो लाए थे। यदि फ्रेंड्स आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साइड में जो बेल आइकन बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक तुरंत पहुंचती रहे। यदि आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको उस पर भी, टेलीग्राम पर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू पूरे दिन करवाए जाते हैं, तो आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन करें। आप हमारे फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और यूट्यूब पर तो आप सभी हैं, मिलते ही हैं हमसे। चलिए तो यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो कल भी आएगी और कल एक हम नए महाद्वीप के साथ आप सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाएंगे। Thank you for watching my video.